Hello friends, good morning, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड जागृति और आज का ब्लॉग मेरा स्टार्ट होता है सुबह के छः बजे से। और फिलहाल अपने कामों के साथ देख सकते हैं मेरा एक बेटा सो रहा है, एक बेटी जग गई है मेरे से पहले ही और चिल्ला चिल्ला के मेरे को भी जगाई, मम्मा जगो, सो मेरा सुबह हो गया, स्कूल जाने का टाइम हो रहा है, टिफिन नहीं बनाओगे क्या? तो मैं उठ के जल्दी जल्दी अपना लग चुकी हूँ बनाने में, वो अपना कारीगरी करती रहती है। तो इधर मैं जा रही हूँ अपने बच्चों को छोड़ने। फिलहाल ये थोड़ा सा स्कूल जाने वाला सूट मैं आज का करी, बाकी तो ये कल का और है। फिर उसके बाद मेरा बेटा जब भी इसका अलग प्रोग्राम था तो स्कूल जाना था, तो इसका ये ख़त्म हो जाता है, उसके बाद घर ही आना है, इसका स्कूल नहीं है। तो ये सब भी तैयारी करवाना था जिसमें मैं बिजी थी, आप लोग को शेयर करी ही थी। और स्टडी प्लान और आप लोग को कमेंट के जवाब जब फिलहाल एक लोग की मैरिज होने वाली है उनका मैं रिप्लाई दूंगी। और फिलहाल वर्किंग जो पर्सन है उनके लिए स्टडी का टाइम तो सब कुछ शेयर करूँगी, तो आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। उससे पहले आप लोग कैसे हैं, आशा करते हैं अच्छे होंगे और आप लोग की पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी चल रही होगी। और एक और कमेंट, क्या मुझे यूट्यूब बंद कर देना चाहिए, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, इससे मेरी पढ़ाई डिस्टर्ब हो रही है क्या? ऐसे ना कुछ कमेंट भी आ जा रहे हैं और फिलहाल ऐसा हो भी रहा है कि मैं बहुत थक जा रही हूँ पढ़ते पढ़ते, एकदम ब्लॉग शूट करने का मन नहीं कर रहा है कभी कभी, इसलिए ब्लॉग एक दिन दो दिन नहीं आ रहा है, गैप हो जा रहा है, ऊपर से ब्लॉग छोटा रह रहा है, एकदम हिम्मत नहीं हो रहा है कि मैं ब्लॉग शूट कर पाऊँ। और कमेंट आ जाते हैं ना तो और बेकार लगने लगता है। जो दो चार कमेंट आ गए थे, मतलब लोगों को मेरी मेहनत ये नहीं दिखती है कि मैं कितना मेहनत करके शूट कर रही हूँ और क्या इस ब्लॉग में कर रही हूँ, कितना मेहनत से स्टडी कर रही हूँ, टाइम निकाल के पढ़ाई कर रही हूँ। लोगों को बस यही दिखता है कि पैसे आ रहे हैं कि नहीं, मतलब पैसे का बस फर्क पड़ा है। फिलहाल मैं भी ये चैनल स्टार्ट करी थी, मतलब कि जब नहीं पढ़ रही थी, बच्चों के चक्कर में बहुत प्रॉब्लम हो रहा था मेरे को, जैसे टाइम नहीं मिल पा रहा था, मैं भी ये चैनल स्टार्ट करी, चलो यूट्यूब से ही करके अपना मतलब क्या पता अर्निंग होगा तो अपना इसी से अपना मैनेज करूँगी। लेकिन फ़िलहाल अभी पढ़ते पढ़ते मेरे को अपने लगने लगा कि नहीं इससे कुछ नहीं है, बस मुझे पढ़ाई करना है, जॉब लेना है। तो अपना टाइम मैनेज करते करते मैं सेटल हो गई कि हाँ मुझे जॉब लेना है, तो उसके लिए टारगेट है कि अपनी पढ़ाई करनी है। मैं इस ब्लॉग में क्या करेंगे किसी को फ़र्क नहीं पड़ता है, बस ये दिख रहा है कि हाँ पैसे आ रही हैं कि नहीं, बस ये दिखता है सबको। मतलब किसी से भी पूछो या फिर कोई कमेंट भी कर रहा है, कोई भी बोलता जा रहा है पैसे आ रहे होंगे ना, पैसे आ रहे हैं, मतलब पैसे के पीछे ही सब भाग रहे हैं। फिलहाल मेरा भी दिमाग यही था, इसी दिमाग से सोच के अपना चैनल स्टार्ट करी थी, लेकिन अभी मेरा दिमाग ये नहीं है कि पैसे आ रहे हैं, बस मेरा ये दिमाग है कि मेरे साथ इतने लोग जुड़ गए हैं और मैं तैयारी कर रही हूँ तो मुझे जॉब तो पानी है, आप लोग के साथ शेयर करना है अपना जर्नी, स्ट्रगल सब कुछ। एक दिन मैं अपनी success वाली वीडियो इस पर शेयर करूँ, मैं ये अपना सपना देखी हूँ, क्योंकि पर्पज़ कुछ और था चैनल स्टार्ट करेंगे, अभी मेरा कुछ और हो गया है, जो अहम एकदम बदल ली हूँ और एकदम उसी फोकस के साथ अपनी पढ़ाई कर रही हूँ। और उसी पढ़ाई में ये कमेंट आ जाते हैं, डिस्टर्बेंस हो जाता है, कभी कोई बोल देता है तो अलग ये डिस्ट्रैक्शन आ जाता है। फ़िलहाल अभी इसी पर्पज़ से छोड़ के अपना ब्लॉगिंग कम करके अपनी पढ़ाई पे ही फोकस की हूँ कि क्या पता लाइफ अलग चेंज हो कुछ अगले महीने अगले सालों में, तो बस इसी के साथ अपनी तैयारी चल रही है। और आप लोग का एक कमेंट था फ़िलहाल, जिनकी शादी है नवंबर में, उनको मैं रिप्लाई देना चाहूँगी, सजेशन देना चाहूँगी, जैसे कि अभी देखिए अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो करिए तैयारी, क्योंकि शादी हो जाएगी, वो पता है कि सबको एक बार शादी होती है, मतलब अलग फीलिंग होती है, मतलब इंटरेस्ट आता है मैं ये करूँगी, ऐसे मतलब ये सब पहनना है, ये करना है, हर एक चीज़ का ख्वाहिश होता है कि मुझे ऐसे करना है, अपनी शादी में ये पहनना है, मतलब एक अलग दिमाग रहता है। लेकिन होता है ना कि जब भी अपनी तैयारी अच्छी है ना तो तैयारी कर लीजिए, डिस्टर्बेंस तो आएगा, घर में फैमिली मेम्बर बहुत सारे लोग आएँगे, आएगा थोड़ा बहुत आपको अलग से भी टाइम मिलेगा कि आपको कुछ काम नहीं करना रहेगा, आराम से बैठ के पढ़ भी सकती हैं शांति में, और या फिर अपने प्रिपरेशन में लग जाएँगी या तैयारी में लग जाएँगी साड़ी कपड़े बनाने में, वो ये भी हो जाता है। लेकिन अगर फुल पढ़ाई पे फोकस है तो करिए, क्योंकि शादी के ना एक दो साल नए नए शादी रहेगी ना तो एकदम अच्छा लगेगा, लगेगा हाँ मेरी लाइफ तो सेट हो गई, ना कोई रोक ना कोई टोक, हर एक चीज़ में छूट रहेगा, जो ख्वाहिश मतलब जो इच्छा होगी वो पूरा होता जाएगा, तो बहुत अच्छा लगेगा कि नहीं मैं तो सही हूँ, एक दो साल बहुत सही लगेगा। उसके बाद से मतलब रोक टोक कमी या फिर मैनेज करना ये सब स्टार्ट हो जाएगा, तब लगेगा कि इस टाइम मैं तैयारी करी थी, थोड़ा सा और मेहनत कर दी होती मेरा एग्ज़ाम निकल गया होता, ऐसा सोच आएगा। इसलिए मैं सजेशन दूंगी कि अगर आप तैयारी पहले से ऑलरेडी बढ़िया से कर रखी है तो और थोड़ा सा मेहनत दो महीने का एक महीने का है करिए। शादी तो मान लीजिए हो ही रहा है, लेकिन वही है कि थोड़ा डिस्टर्बेंस आएगी, लेकिन फुल फोकस के साथ करिए। एक महीने बाद है, प्रैक्टिस वगैरह करते रहिए, उस पर मेहनत करेंगी ज़रूर होगा, मेहनत ऑलरेडी करी हुई है तो डिस्टर्ब है, कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा अगर मेहनत कर रही होंगी तो। तो बस मैं यही सजेशन दे रही हूँ कि पढ़िए, दो साल बाद ये बात <laughs> समझ में आएगी, क्योंकि ये डिस्टर्ब हो जाता है। अगर एक बार आप पढ़ाई छोड़ दी ना तो मन वही होगा, हटने लगता है, इधर उधर भटकने लगता है। तो अभी की है कि थोड़ा इंजॉय भी करिए लेकिन पढ़ाई भी करिए बस। तो और फिलहाल एक लोग का कमेंट था वर्किंग पर्सन, तो उनके लिए तो मैं यही सजेशन दूंगी, दिन भर तो भाई सब जो ड्यूटी वाले हैं ड्यूटी ही करेंगे, तो मोबाइल में अपना बुक वगैरह जो भी का है उसका फ़ोटो खींच लीजिए, पीडीएफ बना लीजिए। अगर दिन में जब भी वहाँ पे टाइम मिलता है लंच वगैरह में, उस पर आप revision कर सकते हैं। ऊपर से फ़िलहाल सबके लिए रात का ही टाइम मिलता है। अभी देख सकते हैं दिन में हम भी housewife हैं, घर में दिन भर काम ही करते रहते हैं, बच्चे हैं इधर से उधर डिस्टर्ब करते हैं, हमें भी मान लीजिए कि वर्क ही कर रहे हैं दिन भर, बस हमें रात का ही टाइम फुर्सत से मिलता है कि रात में हम पढ़ाई करते हैं। और रात का स्टडी प्लान मैं लाऊंगी कभी, उससे पहले मैं सोची थी कि मतलब फुल लाइव एकदम पढ़ूंगी रात में, लेकिन वो सूट हो नहीं पा रहा था क्योंकि मोबाइल हैंग करने लगी, तो मैं रात का अपना पढ़ती हूँ बट मतलब लाइव नहीं हो पाता है, तो वो प्लान मैं कभी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। रात में तो आप कम सोइए, पढ़ाई ज़्यादा करिए, तो वही है नाइट का प्लान क्या ही कर सकते हैं। अगर सब्जेक्ट डिवाइड करना है तो कर सकते हैं, मैं कभी फुल आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और फिलहाल मैं प्रैक्टिस कहाँ से कर रही हूँ तो मैं टेक्स्ट बुक से कर रही हूँ, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर क्यों जो कोड है उसको यूज करके करेंगे तो आप लोगों को पंद्रह परसेंट का छूट मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा, तो अच्छा ही है ना। उसको आप लोग इंस्टॉल करके आराम से परचेज कर लीजिए, क्योंकि सब तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस करने के लिए कोई ना कोई जगह तो चाहिए ना। तो टेक्स्ट बुक तो पता ही है कि वो कितना फेमस है, हर मतलब पी वाई क्यू सारा पढ़ा ही रहता है, तो उसको करना ही करना है, तो बस वहाँ से जाके आप लोग डाउनलोड करके वहाँ से प्रैक्टिस करिए। फिलहाल मैं भी वहीं से कर रही हूँ, प्रीवियस ईयर वहीं से लगा रही हूँ। और आप लोग के सवालों के जवाब मिल गए होंगे, और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा क्या मुझे यूट्यूब छोड़ देना चाहिए, बहुत डिस्टर्ब हो जाता है या फिर टाइम वेस्ट होता है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए आज का ब्लॉग बस छोटा सा है, कैसा लगा कमेंट करके बताइए, पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, और चैनल पहली बार आते हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। और फिलहाल आज की मेरी स्टडी यहीं तक रहेगी, रात का मैं नहीं शूट करके शेयर कर पाऊंगी आप लोग के साथ, क्योंकि अभी तक मैं शूट करी, बाकी नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तब तक bye bye, thanks for watching, like share subscribe.